हेलो फ्रेंट स्वागत है आप लोग का NCIT जो नमे है फ्रेंट हम सोचियोलजी क्लास 12 का जो रिवीजन स्रीज श्टार्ट किया है देकि रिवीजन का मतलब नहीं है कि एक भी पॉइंट चुटा हुआ है पूरा चाक्टर कंप्लीट कर रहा है इसमें और साथ में साथ हम question answer को भी discuss करते है क्योंकि यह रिवीजन जो एक पेज में मेरा mind map के थ्रू में complete करा रहा हूँ एक पेज के अंदर ही आपका जितने सारे question है वो सारे tackle हो जाएंगे इसे ठीक है तो इसमें हम अभी क्या करने वाले है मैंने second chapter कल ही करा है इसमें third chapter करें क्या नाम है social institution social institution के बार में इसमें discuss करें है कौन कौन से social institution इस chapter में तीन discuss करना है क्या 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 से कंटिनू हो रही है क्योंकि यह सारे जो institution है या उससे भी पुराने है और उसमें क्या-क्या दिन पर दिन बदलाव आते जा रहे हैं वो सब डिस्कस करेंगे इस चाप्टर में तो चलिए शुरू करते हैं इसके साथ आपको बता दू यह पेज आपको डाउनलोड करने के लिए आप आप टेलिग्राम ग्रूप पे जा सकते हैं क्योंकि वहाँ पे अपलोड करना आसान होता है उसके अलाबे आप इस्टा पे भी कोई मैसेज कर सकते हैं क्वेरी पूछ सकते हैं फेस्बुक पे भी और अगर आपको अच्छा लगता है तो minimum जितना contribute कर सकते हैं minimum से minimum ज़्यादा नहीं क्योंकि आप भी student ही है तो contribute कर सकते हैं ताकि हम भी अपना infra वगरा सब improve करने में मदद करें और आपके लिए ही quality अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने में मदद होगी ठीक है तो friends शुरू करते हैं देखे एक page में ही आपका पूरा chapter खते में इसी को अब हम detail से discuss करेंगे और ध्यान देना मैं चाह के भी कम time का video नहीं बना सकता नहीं हो पाता है क्योंकि पूरा एक chapter कम्प्लीट करना है उसके बाद question answer को भी discuss करना है साथ साथ कि कैसे tackle करते हैं और मेरे ही इस page से ही आपको कौन सा part कौन से question में लिखना है तो यह समय time लगता है तो मैं चाह के भी आपको 40-50 मिनट से कम का video नहीं बना सकता ठीक है तो थोड़ा आप cooperate किये तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले सबसे पहले इसमें क्या लिखा हुआ है इसमें Social Institution, Continuity and Change तो पिछले chapter में हमने देखा था Population के बार मेंशस करते हैं तो ऐसा थोरी यह demography अलग अलग रहते हैं जैसे हम सब इंसान है हम ऐसा थोरी है कि अलग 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 रहते हैं नहीं, हम distinct नहीं रहते हैं हम interlinked class में रहते हैं हमारा relation है एक दूसरे के साथ ठीक ना तो हमारा relation को कोई ने कोई जैसे हमारा कोई relation है हम एक social group से बिलॉग करते हैं तो regulate होता है किसी ने किसी social institution के द्वारा जैसे मैं बोलुआ कि हम 6-7 लोग है वो या तो किसी family से बिलॉग करते हैं या पूरी हम एक community है किसी particular caste से बिलॉग कर तो तीन social institution के बार में हमने discuss करना है इस chapter में caste, tribe and family तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हमें discuss करना है caste तो caste में हमारा पहला topic है कि caste कोई नया term है या caste पूराना है या caste बहुत दिनों चला रहा है ठीक है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि caste in the past तो caste जो English हम जो use करते है लेकिन actually जो caste वर्ड है और लिया गया है पूर्तगीश वर्ड कास्टा से कास्टा का मतलब है pure breed ठीक है ना pure breed तो caste जो है caste एक ancient social institution है अब question होता है social institution क्या होता है देखो हम पहले ही बोल चुके हैं कि इंसान अखेली नहीं रह सकता तो इंसान इकठा तो रहेगा ना तो अगर ये तीनों इंसान पहले अलग लग रहे तो इन तीनों को कोई existence ही नहीं है लेकिन तीनों अगर एक साथ है तीनों में कोई relation है तो हम ऐसा माल लेंगे कि एक social group है social group से क्या बनेगा है social group एक छोटा part होता है अगर उसी को extend करते करते गया धीर है तो एक institution बना दे जैसे आप college म को अगर का social institution है तो कास्ट वर्ड तो है पूरतु किशन लेकि इंडिया में कैसा है इंडिया में इंडिया लैंगमेज में इसको जाती और या वर्ण बोलते हैं दोनों में slightly कुछ डिफरेंस है जैसे इंडिया लैंगमेज मेंम जो जाती बोलते हैं वो कास्ट का ही है institution of Indian caste और caste क्या है? regional, local, subclassification और ज़्यादा होता है caste से subcast में कैसे मतलब अलग-अलग और तूटता जाता है ठीकिन, caste, subcast उसके है जैसे एक ब्राह्मिन, type of ब्राह्मिन हो जाते हैं, वुमिहार ऐसे से राजपूत में, ऐसे से type तूटते हैं, लेकिन ब्राह्मिन जो है, यानि हम ऐसा बोल सकते हैं caste हमारे देश में ही अलग-अलग राज्ये, अलग-अलग community में, अलग-अलग होगा ओके, लेकिन वर्ना है, वर्ना एक standard है standard कैसे? जैसे वर्ना हम या तो किस के basis पर करते हैं या तो हम color के basis पर बोल देते हैं या कहीं-कहीं पर occupation के basis पर बोलते हैं तो color के basis पर किस type का है या occupation के basis पर वर्ना चार पार्ट में divided है ब्राह्मिन, छत्रिये, वैसे और सुद्र सबका अपना काम है ब्राह्मन का काम है पूजा, religious activities करना या educational activities में participate करना उसके अलावे छत्रिये का काम है कि राज्ये को समालना लराई वराई करना वैसे का काम है कि merchant ओगरा का काम, trade ओगरा का काम और सुद्र का काम है इन तीनों community को इन तीनों वर्न को serve करना service provide करना इसके अलावे वर्न में चार के अलावे एक और वर्न है लेकिन उसको वर्न की काटेगरी में ही नहीं रखा जाता है उसको हम बोलते हैं आउट कास्ट या आउटर कास्ट बोलते हैं या उसको बोलते हैं पंचमास यानि पंचमा बर्न तो बोलते हैं लेकिन उसको वर्न की काटेगरी से ही वाहर रखा जाता है एक ची मैं आपको बता दू स्टार्टिंग में जब वर्न सिस्टम आया था रिग वेदा में एक्चुली रिग वेदा के टेंथ मंडल है ना उसमें वर्न सिस्टम के बारे में लिखा हुआ है लेकिन वर्न सिस्टम स्टार्टिंग में इतना रिजिट नहीं था आप चेंज धब हुआ लैटर वेदी करहा में बहुत ज़दा रेजिट वगया प्रीवेदी करे में उथना ज़दा रेजिट नहीं था लेकिन लेटर वेदी करहा में इतना rigid हो गया कि आप change कर ही नहीं सकते अपना वर्न आपका जो वर्न है वही वर्न रहेगा उसी तरह cast का भी है cast भी हम change नहीं कर सकते हैं cast का definition देखेंगे तो हमने देखा cast बहुत पहले से यानि हमारे past में भी है हमारे भूत काल में भी है तो जरूरी नहीं है कि मैं एक चीज़ आपको बता थोड़ा पास्ट जरूरी नहीं है सही हो तो past को हम change करते हैं ठीक है न तो past जरूरी नहीं सही हो तो हमें कोई भी cast देखो cast तो है हमारा यह सत्ते है इसको हम आप जोटला रहा करो या ऐसे चीज़ों को चाहो कि कैसे भी करके ऐसे चीज़ों को खतम करें तो कुछ भी करने से पहले कोई भी act करने से पहले जरूर दो मिनिट सोचो ठीक है उसके लाबे next topic है definition of cast या features of cast बोल सकते हो definition of cast direct answer question इस पहाता है direct question आगा इससे एक question बने है इससे question बने है जो जो मैं बता रहा हूँ सब पे question है लेकिन इन सब question को करने से पहले आपको simple आएगा definition of cast या features of cast भाई पहला तो देना ही देना जो पहला line है कि NCN social institution है पुर्टगी सोर्ड कास्टा से लिया गया है यह सब आपको लिखना ही लिखना है वो दो line में लिखो उसके बाद से feature से बता दो तो पहला features क्या है कि जो cast है ध्यान देना जो cast है वो एक inscribed status inscribed status का मतलब होता है आप change नहीं कर सकते आपको जन्म के साथ ही मिलता है आप जन्म के साथ ही व्रहमन जन्म के साथ ही राजपूत अब जन्म के साथ ही lower caste जो भी हो वो आप जन्म के साथ ही मिल जाता है मतलब इसको आप change नहीं कर सकते ठीक है next है indogamous indogamous marriage जो होता है marriage एक type का social institution है यह आपको indogamous युख होता है मतलब अपने जाती में ही अपने कास्ट में ही साधी होना चाहिए मतलब majority अभी भी इंडिया में indogamous युख होती है next है specific food sharing example लेते हैं कि upper caste और lower caste यह आपस में जो सुद्र community और ब्रहमन का दूश्ट से आपस में food share नहीं करते ब्रहमन का तो food खा लेते हैं लेकिन शुद्र community के घर पे जाके ब्रहमन नहीं खाते थे अभी बहुत कुछ change हुआ है तो जो भी हम बात करते हो जरूरी नहीं है कि आप relate कर पाओ अभी क्योंकि अभी बहुत जादा changes हुआ है next है hierarchy और rank obviously caste के हिसाब से बटा हुआ है अभी भी rural area में आप बहुत आसानी से देख सकते हो कि कैसे hierarchy में बटा हुआ है सबसे पहले ब्रहमन है caste कहीं सबसे hierarchy में बटा हुआ है नीचे वाला caste अभी भी service प्रोवाइट कर रहा है उपर बाले caste को या इसा segmented organization है कि एक caste दूसरे caste से बिलकुल segmented है आप अलग हो हम अलग है ऐसे ऐसे बाते करते हैं और caste में भी टूटा हुआ है caste में भी sub caste है जैसे मालो caste में जैसे मालो example लेते हैं एक ब्रहमन ही caste है ब्रहमन caste में किसी के पास economic power भी आगया political power भी आगया तो आप देख रहे हो एक caste था उसमें आप सब का छोटा-छोटा टुकरा कर रहे हो उसके लाब है occupation occupation किस basis पे divide होता था कि आपका वर्न कौन सा है जाती कौन सा है ठीक है तो आपके features आप लिग सकते हो आराम से उसके बाद next है ये भी एक टाइप का question features कि क्या के लिए लिएक है birth, endogamous, marriage होते थी food sharing में specificity है कि आप इसी बंदे से food ले सखा सकते हो hierarchy और ranking में divide है caste में हिसाब से segmented है segmented का मतलब two अलग-अलग बटा हुआ है और आपका काम आपका काम hierarchy में बटा हुआ है next है caste system understood by two seat of principle ये भाई कितना important है बहुत बार exam में आ चुका है आपके example में आपसे simple पूछा जाता है वो कौन से दो principle है जिसके basis पे आप caste system को समझ पाते हो तो दो है एक है difference and separation and second है पहला difference and separation second है holism and hierarchy separation का simple मतलब होता है देखो difference and separation का simple मतलब है each caste is different and separate from each caste मतलब कि सारा caste अलग-अलग है मतलब मैं अगर मैं एक example ले तो मैं एक particular A caste से हूँ और आप B caste से हो तो हम दोनों बिलकुल भी बिलकुल अलग-अलग है उसके अलाबे individual have no individual का कोई अपना existence नहीं होता है हम सिर्फ larger whole का पार्ट होते जैसे मैं example लेता हूँ कि मैं इस particular जैसे मैं ब्रामिन कास्ट से बिलोंग करता हूँ तो मेरा separate कोई existence नहीं है मैं सिर्फ इसलिए existence करता हूँ क्योंकि मैं इस particular बरे से caste का पार्ट हो आप इस particular कास्ट के पार्ट हो बी कास्ट के पार्ट हो तो इसलिए आपका कोई separate existence नहीं है आप इस particular कास्ट के पार्ट हो लेकिन हम दोनों बिलकुल अलग अलग है हम दोनों में बहुत जादा differences है उके उसके अलाबे difference है simple जैसे माल लोग simple difference बात करें तो इससे कोई problem है हम दोनों अलग अलग है जैसे female और male अलग अलग है इसमें कोई problem किसी को नहीं होनी चाहिए problem तब आती है जब आप ranking करने लगते हो आप hierarchy में डाल देता हो कि चलो अगर आप male हो तो आप superior हो female हो तो inferior हो ये गलत है तो simple difference होगा नहीं तो इससे को problem नहीं होती है caste system में भी simple difference होता है कि अलग काष्ट अलग अलग है कोई problem नहीं किसी को कोई problem नहीं occupation के कि आप अपने हिसाब से काम करते हो किसी को कोई problem तब आती है जब आप ranking decide करने लगते हो ओके next है रैंकिंग आप करते हो highest to lowest, उसके next है holism and hierarchy, simple है holism and hierarchy, जैसे एक concept आपने सुना होगा, pollution and purity का, pollution and purity का, pollution है purity का मतलब होता है, जो pure होते है, pure का मतलब जो है पवित्र, पवित्र का मतलब होता है close to sacred, sacred का मतलब होता है पवित्र, ठीक है, और उसके अलाब एक होता है pollution, pollution का मतलब ज नहीं है अपवित्र है तो क्या किया जाता है वर्न में जो हाइस्ट वर्न था ब्रहामन को बोला जाता था कि आप काफी ज्यादा सैक्रेट है आप काफी ज्यादा पवित्र है और जो आउटर कास्ट है उसको पॉलूशन की काटेगरी में बोला जाता है ठीक है उसके बाद होता क्या था होता क्या था यह दोनों आपस में separate रहते थे यह दोनों बिलकुल अलग है हरार्खी में बटा हुआ यह उपर है नीचे है बटा हुआ है लेकिन आपको एक मतलब आप देख सकते हो कितना कैसी बिडबना है कैसी बिडबना है मैं एक example लेता और जो आउटर कास्ट है वो क्या करते है देखो अब इससे बस मैं एक point बता रहा आउटर कास्ट क्या करते है वो लोग गंदगी साफ करते हैं चाहे manual scavenger हो या कचरा उठाने वाले हो यह आउटर कास्ट होते है उस समय की बात करते है देखो अभी हो सकता है बरतबान में आप इसे link ना कर पाओ लेकिन ऐसा actually होता था तो आउटर कास्ट होते तो क्या करते थे गंदगी साफ करते थे जो गंदगी साफ करता है उसको हम क्या बोले है उसको हम pollution बोले है भाई ये गंदगी नहीं साफ करता तो ये भी तो गंदा रहा था simple फंडा लगा सकते हैं तो complimentary complimentary and not competing group obviously दोनों ग्रूप है pollution and purity वाले एक ग्रूप बटा हुआ है दोनों complimentary भाई दोनों को एक दूसरे के जरूरत है और कभी भी compete नहीं कर सकते कोई एक दूसरे की जगह छीन नहीं सकता ठीक है और काम की देखो यहाँ पे लिखा हो ना holism and hierarchy hierarchy का मतलब होता है social division of labor था division of labor का मतलब क्या है कि आपकी caste के हिसाब से आपका काम बटा हुआ है और इसमें क्या हो सकता आप mobile नहीं हो सकता ऐसा नहीं कि आप अगले दिन बोलोगे कि मैं जने हूँ एक sacred thread पहन ले रहा हूँ और अगले दिन से ब्रह्मन वाला काम करनों गा हो ऐसा नहीं हो सकता ओके नेक्स्ट है कि एक CSP एक टर्म है यह मतलब आपको बुक का नहीं था यह मैंने लिख लिया तीन टाइप का जो पावर होता है मतलब एक कैसे कैसे लोग में डिवाइड होता है एक होता है क्लास का मतलब होता है economic पावर अलगल होता है एक होता है social का मतलब society में जैसे caste system उपर नीचे है यह इखा था political पावर पॉलिटिकल पावर पॉलिटिकल आप कितने contact है आपके जैसे आप बोलते हो कि मेरी इस पटी से contact है तो आपके मतलब है आपके पास political power है ज्यादा तो अगर इन तीनों में से कोई एक भी होता है तो आप बोलते हैं हाँ ठीक ठाक है लेकिन इन तीनों में से तीनों में से तीनों पॉइंट किसी के पास नहीं है जैसे आउटर कास्ट के पास तीनों में से कुछ नहीं होता है जेनरल ही नहीं होता है तो वो सबसे नीचे रहते हैं तो हमने देख लिया दो point हमने देख लिया difference and separation दो principle थे हैं होली जमान हरार्की हरार्की यह बटा हुआ है लेकिन हरार्की यह बटा हुआ है लेकिन एक group अपने लिए काम करता है मतलब एक दूसरे के लिए काम करते है मतलब एक group इसके अबिना नहीं रहा सकते है जैसे माँ example लेता हूँ जैसे देखो एक A group है एक A group है देखो यह दोनों हमेशा एक दूसरे के complimentary एक दोनों के काम करते है और दोनों में बहुत यह इसको मुह देखना नहीं चाहता है लेकिन यह दोनों इस अलग अलग रहे भी नहीं सकते हमें ऐसा देखना जाते है next है next है कि next topic है colony जन देखो जब ब्रिटीश आये ब्रिटीश का impact क्या परा कास्ट पे तो हमने अभी तक क्या क्या topic देखा हमने कास्ट का basic देखा उसका features देखे उसके बाद कास्ट को कास्ट के दो set of principles है जिसके basis में हम कास्ट को समझ पाते है next है कि ब्रिटीश के आने से कास्ट पे क्या impact परा मतलब कास्ट क्या हो ऐसा क्यों हो ऐसा रहा मतलब हमने देखा ना कि कास्ट बहुत पहले से आ रहा है कि जैसे मालो बेदी के रहा की बात करते हैं उस समय कास्ट रिस्ट्रिक था लेकिन ब्रिटीश आने के से कुछ समय पहले की बात करते हैं कुछ समय पहले सौ दोसो साल पहले कास्ट पता नहीं चलता था उतना ज्यादा दिखता नहीं था कास्ट कैसी पारा जैसे मैं एक जामपल लेता हूँ ठीक रिजरवेशन जैसे गवर्मेंट ओफ इनेर जब रिजरवेशन देनी की बात की उससे पहले भी कास्ट उतना ज्यादा प्रभाब साली नहीं था लब था लेकिन उतना ज्यादा हमें एक एक चीज में कास्ट नहीं देखता अबने कास्ट दिखता कि मुझे रिजरवेशन लेने मुझे ये सबस्क्राइब देने तो मैं कास्ट दिखांगा दिखांगा लेकिन उससे पहरे नहीं पता चलता था जैसे देखता हम् Really कास्ट के बारे भूला जाता है एसके कारुन है और प्रिटीस के कारान ऐसे ब्रेटीस को अपनी 一वा岖 वाय इसके लिए उसे फहले पारे में जाना था तो उसने सबसे पहले survey करना start किया तो survey करवाना था तो survey करवाता था देश के बारे पता चलता तो उसने survey में cast भी include के लिए कि चलो आप पता करो अब cast भी पता करो तो British intensive survey करना चाता था ताकि एक बार report survey आ जा तो report में पता चल जा कि society कैसी है किस type के cast है कैसा custom कैसे manner कैसे रहते हैं क्या-का यूज करते हैं तो उसके बाद हम अगर एक बार सारी society के बारे में जान ले तो उसी हिसाब से policy formulation कर सकते हैं उसी हिसाब से अपनी policy बना सकते हैं कि हाँ चलो इसको तो दबाना लिए है चलो इसको हम नहीं दवा सकते, कुछ भी करके, ठीक है, तो जितने भी, इसलिए तो जितने भी जमिंदार हो गयरा होते थे, ब्रेटीस के समय में, सब अधिकतर अपरकाश्ची होते थे, अब बता तो rare, rare of the rarest case होगा, ही होगा, कि सुद्र कम्यूनिटी जमिंदार हो, बहुत बहुत-बहुत rare case होगा, या पता नहीं होगा भी नहीं, मैं, ठीक है, तो survey की बात करते हैं, सबसे पहले survey की बात की गई थी, 1860 में, लेकिन सबसे पहले survey actually हुआ थे, 1872 में, बात की थे, 1862 में, 60 में, 1872, लेकिन 1881 के बाद, 1881 के बाद, regular survey होने लगा, हर 10 तालबे, लेकिन, कास्ट बाला funda का बाया, कास्ट बाला funda है, 1901 में, जब हरवर्ट रिस्की ने, कास्ट में ranking देना शुरू किया, अपने survey में, समझ सकतो कितना खतरनाक था ये बाला, एक बाला कदम, मतलब कि, कास्ट की ranking दे रहे हो, आप survey में ही, उसके बाद क्या हुआ, कि, इसके बाद क्या हुआ, जब ही ranking गया, तो thousand petition आने लगे, भाई, मेरा rank इंप्रूव करो, अंग्रेज सरकार के पास, कि आपने मुझे, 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 आपने मुझे, नीचे वाले rank में क्यों रखा, आप मुझे उपर वाले rank में रखो, और अभी होता कि, अभी present में, सब लोग नीचे नीचे rank में जाना चाहते हैं, ताकि reservation का उतना ज़्यादा उठाया जा सके, अभी किसी की STHC को आप OBC में डाल दो, वो इतना ज़्यादा हंगामा करेगा petition डाल डाल के, उस समय क्या होता था, उल्टा होता था, उस समय बोलता था, कि मुझे, मुझे आप उपर वाले rank में इंप्रूफ करो, क्योंकि उस समय उपर वाले rank में रहने से ज़्यादा था, as compared to नीचे वाले rank, ठीक है, उस काद क्या होता था, according to a scholar, before this caste more fluid or less rigid, मतलब पता नहीं चलता था, उतना caste होगारा का पारे में, उस काद क्या हुआ, लैंड सेटलमेंट हुआ, obviously permanent settlement, यह सब सेटलमेंट जो होता था, तो लैंड को, लैंड का legal recognition कि इसको मिला, मैंने बोला ना, कि आप, आप जमिंदार lower caste देखी नहीं सकते, तो इसमें higher caste को मिला, but end of the colonial period, government want welfare अपता, देखो, लेकिन last में जब government, England government जाना लगा, ब्रेटेस का ब्रेटेस, तो भी सोचने लगा है, यार, बहुत problem है, जो lower caste है, उसको बहुत ज्यादा problem है, तो उसने सोचा कि हम क्यों ना जो downtrodent section है, उसका welfare के रहे, खास कर ST और SC का welfare करे, तो उसके लिए government of India act लाया, 1935, उसके अंदर बहुत सारे कदम थे, इसके फायदा के लिए, इसके upliftment के लिए, ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा, कि ब्रेटेस के समय में caste का क्या क्या position था, वो सब आप लिग सकते हो, कास्ट का present में क्या impact है, present समय में, कास्ट आपको कैसा दिखता है, ठीक है, तो ये भी direct question है, यहां तक है, आपको 5-6 point है, आपको रट लेने है, point आपको रट लेने है, ये तो आप लिखी लोगे, ठीक है, तो point देखो, सबसे पहले, कास्ट जब ब्रेटीस एरा के ही बात कर और उसके साथ उनको हम, उनको हम, नेशनल मुव्मेंट में पार्ट भी लाए, तो उनका दो फैदा होगा, एक तो उनको लेगा, यार हम खुद आजाद करवा रहे हैं, अपने देश का, एक तो उनको लेगा, कि अपने देश का आजाद हम खुद करवा रहे हैं, क्यूंकि अगर मान लो आजादी में वो पार्ट नहीं लिए और उसके बाद उनके लिए बहुत सारे कदम उठाए गए सरकार में, सरकार के अंदर तो उनको क्या लेगा यार मुझे तो ये मतलब खारात में दे रहा है लेकिन लेकिन अगर उन्होंने जैसे mass mobilization में उन्होंने पाट लिया तो उनको लग रहा है यानोंने actually देश को आजाद कर बाने पाट लिया अगर आप उनको इसके बाद सरकार अगर उन्हों को कुछ देती है तो उन्हें लगा है यार ये मेरा खरात नहीं है, मेरा हक है मैंने किया देश के लिए, देश मेरा भी उतना ही है जितना किसी और का है ठीक है, सेकेंड पॉइंट है reformer, बहुत सारे reformer में बहुत साधा काम किया lower caste या lower caste या women, इन सब को की स्थिती को improve करने में जैसे आज एक आता है, राजा राम मोहन राय जैसे आपने सुनाई होगा ब्रहम मौत समाज के बारे में इसवर चंद्र लिद्या सागर जैसे इन्हों ने राधा राम मोहन ने सती प्रथा को खतम करवाया था, बिलियम बेंटिक के साथ मिलके, उसके साथ ही इस्वर व्यस्चंद बिद्या सागन ने भी बहुत काम किया, उसके महात्मा गांधी ने दो चीज़ों, एक महात्मा गांधी दो चीज़ करते थे, एक चीज करते थे, अन्टेचिबिलीटी को उन्होंने हटाया, अन्टेचिबिलीटी को भी हटाया, और उसके बाद देखो, गांदी जी जी के दोस्त दोनों थे एक तो जो lower caste थे जो untouchability face करते तो वह भी गांदे जी के दोस्त थे और उपर से rich people भी गांदी piace के के दोस्त थे तो गांदी जी दोनों को balance बिनाकत चलते थे ऐसा नहीं कि गांदी जी जी को rich people को डर भी लगने लगता था कि गांधी जी बहुत जादा critical हो जाएंगे तो हमसे जमीन छील के इन लोग बारते हैंगे लेकिन गांधी जी दोनों को समझा के रखते थे दोनों के को balance कैसे establish करना है वो establish करना कोई इन से सीखे उसकाद अमेदकर जी ने बहुत जादा काम किया जोयतिवाफुले का अपना नाम सुना होगा स्री नरायन गुरु का नाम सुना होगा पेडियार का नाम से इन सब ने लोवर कास्ट के लिए बहुत जादा काम किया ठीक है तो इन नेशनलिस्ट मुवमेंट उसके साथ रिफॉर्मर उसका पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में अक्चिली हुआ क्या पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में हमारा समिधान बना समिधान में हमने माल लिया सिंपल है कि कंस्टिटूशन कंस्टिटूशन के सामने सब बरावर है लेकिन इसके अलावे भी हम reservation देंगे क्योंकि इनका जो position इतना खराब है एक बार position सुधर जा उसका reservation को बंद कर देंगे ठीक है और बहुत सारे sufficient major लिया जाएगा जिसके कारण economic rift दोनों के बीच है upper caste lower के बीच उसको खतम किया जाएगा नेक्स है development में क्या किया गया development में और किया गया जैसे modern industry बनाई गई और modern industry में क्या हुआ modern industry में कोई caste segregation नहीं है बहुत सारे मतलब की इस सब क्या caste at present के बात करें तो पहला nationalist movement, reformer, post-independence में क्या हुआ और अभी क्या होता है जैसे अभी बहुत सारे फैक्टरिया बनती है modern industry तो उसमें कोई caste segregation नहीं होता है आपको merit है तो आईए नहीं है तो जाईए ठीक है individual है focus होता आप पे focus होगा ऐसा नहीं कि भाई तुम किस caste क्यों हो तुम किस family से बिलाउं करते है यह नहीं ऐसा नहीं हुआ लेकिन इन सब के बाबजूद भी कुछ ऐसे case देखने को मिले जिसमें लगता है कि जाती बात हुआ जैसे एक Bombay meal का example दिया जाता है जैसे मालो एक example लेते है एक meal था meal था Bombay में तो meal में कुछ इंसान काम करते हैं जाज पाँच इंसान काम करते हैं या तीन इंसान काम करते थे ठीक है तीनों कहीं कहीं के रहे होंगे तो या तीनों हो सकता है एक जग के रहे होंगे तीन लोग काम करने गए अभी उस meal में तीन ही लोग है लेकिन जब meal का production अच्छा होने लगा तो और जो इसका मालिक है उसको लगा कि आरे यार तीन लोग तो अच्छा है काम करती तेनों बोला कि तुम अपने जैसे और लोग को बोला के लगा तो इसको बोला के लगा भाई यह बोला के लगा अपने सग अपने family अपने किन से बाल किंसी बेश्ट कास्ट बेश्ट अभी आपको देखने को मिल सकता है next है कास्ट अरे स्ट्रॉंग इन कल्स्राल एंड डोमेस्टिक इस्पेर एक जी आपको मैं बता दू कास्ट अभी भी हम इतना बोलने हैं कि रिफॉर्मा रहा है पोस्ट इंडिपेंदेंस में जाटे हैं उसके अलाबे अभी क्या होता है कास्ट पॉलिटिक्स होती है कास्ट बहुत सारी ऐसे पार्टी है जो कास्ट के बसिस पे ही बनी है जैसे बस ब्स ब्स जैसे LSP जो पार्टी होती है लोक जनसकती पार्टी है I think Rambilas Passman की अब पूरा नाम देख सकते हो SHAPA और RJDA पार्टी सब cast-based पार्टी है स्टार्टी में भले ही अब अपग्रेड होगी है लेकिन इंडू का काम था cast-based party ही बनाना तो cast and present हमने देख लिए पॉइंट की कास्ट अभी कैसे देखनों के मिलता है तो अपने देख लिया उसका यहां पर है एक concept है MNS MN स्रीनिवास का concept MN स्रीनिवास का concept है उन्हेंने कास्ट को कैसे समझा उसने दो टर्म दिये एक है Sanskritization उसके अलाबे एक और टर्म है dominant caste Sanskritization and dominant caste उन्हेंने बोला Sanskritization के टर्म देते बगत उन्हेंने बोला कि कुछ जैसे मामने एक area है उसमें lower caste भी है middle caste भी अपर caste है तो उन्हें बताया कि lower और middle caste क्या करते है अपर caste जो कि या तो ब्रहमिन हो या चत्री है उसको copy करने का try करते है उसको imitate करते है imitate करने का मतलब है क्या क्या करते भाई उसका जो अपर caste का ritual domestic and social practice क्या करते है acquire कर लेते है ritual कैसे ritual का मतलब है sacred threat पहनने लगना है एक particular type का prayer करने लगा religious ceremony उसकी type की उसकी type की पूजा करना है और अलग-लग social practice अपना लगना है जैसे मालो vegetarian हो जाना non wage खारा छोड़ देना तो lower and middle class क्या करते अपर कास्ट को copy करते ताकि उनको लगे कि मैं भी अपर कास्ट बन जाओ या हो सकता इस generation में ना लेकिन next generation में मैं भी अपर कास्ट बन सकता हूँ ठीक है तो लेकिन research में पता चला है कि पहले लोग को इसके लिए पहले लोगों को economic sphere में अपना position उचा करना पड़ता है एक बार economic sphere में position उचा हो जाओगा तो अपने आप अपर कास्ट के साथ उतना बैठना हो जाओगा तो social sphere में अपने आप ऊपर चले जाओगे ठीक है मतलब एक बार economic sphere में उचा हो जाओगे तो social sphere में अपने आप उचा हो जाओगे तो बार बार imitate अप करने के लिए जरूरत नहीं परेगी लेकिन इसके कारण कभी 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 punishment भी जहनला परता था कि इसको lower or middle class को क्योंकि upper caste क्या करते हैं बार बार कभी कभी punish भी कर देते हैं कि तुम इस sacred thread कैसे पहन लिया तुम कैसे bright कपरे पान सकते हो तुम कैसे चपल पान के मेरे सामने चल सकते हो ऐसे बाते भी होती थी उसके अलावे उन्होंने एक term दिया dominant caste है dominant caste कौन किस caste को बोलते हैं dominant caste बोलते हैं कि ऐसा caste जिसकी population बहुत जादा हो और land right पर उसका दिखा रहा लैंड राइट हो उसके पास तो यह क्या बोलते थे जैसे यह बोल रहे थे कि अपर caste क्या होता है अपर caste तो एबसेंटी लेंड क्यूंकि landlord तो जनरली अपर कास्ट हुआ करते थे तो लैंड लोड क्या होते थे एक पार यह अब सेंटी हो क्यों कि देखो जमींदार और लेंड़ोर ज़्यादतर गाउं में नहीं होते थे, वो सहर में होते थे तो वो तो चले जाते हैं सहर में लेकिन अपने मैनेज करने के लिए कुछ intermediate caste को कुछ छोड़ दिया करते थे तो मैनेज करते थे लेंड रिफोर्म जब ही जैसे हुआ तो ये लेंड राइट बहुत ज़्यादा इनको मिल गया, तो इनकी economic power इंक्रीज हो गए economic power जैसे इनकी ज़्यादतर ये religious politics में आ गए क्योंकि इनका population तो इसे भी ज़्यादा था इस particular caste को, जैसे यादब community यूपी बिहार में जाट community राजस्थान में तो ऐसे community का, देखो population ज़्यादा था जैसे land right मिला land reforms होगा, economic power भी इनके पास हो गया, तो इन्होंने regional politics में आपने आप दबदबा कारिम को लिया जिसके कारण इनको dominant caste के category में सामिल कर लिया गया, तो इस dominant caste इनको बोलते हैं, immense इन बास, तो dominant caste को भी copy करते हैं, कभी-कभी lower और middle caste next topic है, caste change in contemporary period मतलब caste में क्या-क्या change आता है contemporary period में कैसे-कैसे क्या-क्या change आया है, उसके बार में discuss करेंगे, तो दो चीह हम देख लेते हैं कि upper caste और this TSE, दोनों के लिए caste का अलग-लग मतलब है जैसे मैं एक example लेता हूँ जैसे मैं बात लेते, upper caste की बात करते हैं, तो upper caste को upper caste को caste दिखता ही नहीं है, कैसे भाई, कैसे नहीं दिखता है, देखो, upper caste जैसे ही देश आजाद हुआ upper caste ही थे, जो कुछ परहे लिखे थे, या कुछ economic power था तो सारे सारे important job पे आ गए सारे important job पे आ गए उनकी next generation थी और basically next generation की परवरीस अच्छी हुई थी, तो अभी अगले वाले generation वही सारे job पे आ गए सारे government के सारे service पे वही खुद आ गए, तो यहां पे इनको तो लगा ही नहीं कि हमें कोई फायदा हुआ कास्ट से, क्योंकि indirectly इनको फायदा हुआ है लेकिन इनको पता ही लग रहा था कि कोई फायदा हुआ है, क्योंकि मतलब हमेसा सारे job पे आ गए जा रहा थे, कोई serious competition नहीं था, जितने job थे उतनी population थी, सब जा रहे थे लेकिन, second और third generation तक भी इनको कोई नुकसान नहीं हो रहा था नुकसान तब होता है जब lower caste को reservation मिलना स्टार्ट हो जाता है, तो STNHC और depressed class को, इनको तो बहुत दिखा जेता है, क्योंकि इनको कोई education नहीं मिलता है, जो कारण, मतलब positive discrimination मिलता है जिसके कारण, ये थोड़ा-थोड़ा मतलब की, अप उपर जाते हैं, तो caste तो इनके लिए बहुत जादे important था, लेकिन lower caste के लिए, लेकिन upper caste लिए कोई caste नहीं था, तो हम इसको बोल सकते हैं, हमारी society जिसमें upper caste caste-less है, लेकिन HTSC के लिए, caste बहुत जादे important है, ठीक है तो हमने ये सारा, मतलब caste वाला सारा topic देख लिए caste in past, definition of caste and reforms, caste system colonism के साथ caste caste at present, MNS का concept हमने देखा, उसके बाद हमने देखा caste कैसे contemporary period में change हो रहा है, अब हमें देखना है, tribal, क्योंकि एक ही वीडियो में हमें complete करना है, हमें ऐसे नहीं छोड़ेंगे नहीं